Hello dear students, welcome in A S C starter. Dear students, ये जो वीडियो रहेगी ये assessment worksheet number sixteen से रिलेटेड रहेगी जो सेवन मार्च की है। ठीक है, तो बहुत टाइम बाद मैं assessment worksheet बना रहा हूँ आपके लिए। ठीक है, तो टोटल ये ट्वेंटी मार्क्स की है और जैसे कि आप जानते हैं आपका एग्ज़ाम है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको अच्छे से समझते हैं, एक एक चीज़ अच्छे से करते हैं। ठीक है, एक एक क्वेश्चन और उसके आंसर के साथ समझेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, is it possible for the atom of an element to have one electron, one proton and no neutron? ये कह रहा है कि क्या कोई ऐसा एलिमेंट है, is it possible for an atom of an element, एक ऐसा एलिमेंट है जिसमें एक एटम है, ठीक है, जिसमें एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है और कोई न्यूट्रॉन ही ना हो। अगर है तो उसका नेम बताइए और उसका एटॉमिक नंबर बताइए। देखिए, केवल एक ही है वो, ठीक है, और वो कौन है हम सब जानते हैं, हाइड्रोजन है। ठीक है, जिसमें हम उसे प्रोटियम के नाम से जानते हैं, जिसमें न्यूट्रॉन जो है वो नहीं होता। अगर आप हाइड्रोजन भी लिख देंगे तब भी सफिशिएंट होगा। ठीक है, तो there is only one stable atom that doesn't have neutrons, it is an isotope of the element hydrogen called protium. Protium which contains a single proton and single electron is a simplest atom. ठीक है, तो प्रोटियम ही ऐसा होता है जिसमें केवल एक प्रोटॉन होता है और एक ही इलेक्ट्रॉन होता है और उसमें न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता। ठीक है, और इसने बोला एटॉमिक नंबर क्या होगा इसका, वन होता है। ठीक है, क्लियर हो गया पहले वाला। ठीक है, अब आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है what are isobars, give example. ये ना चैप्टर नंबर फोर की एक तरह से रिवीजन कह सकते हो आप। ठीक है, पूरी तो नहीं, थोड़ी बहुत तो रिवीजन है ही। ठीक है, आइसोबार्स क्या है और उसका आपको एग्जांपल देना है। ठीक है, सुनिए। ठीक है, आइसोबार्स वो एटम्स होते हैं, ठीक है, डिफरेंट एलिमेंट में जिसका एटॉमिक नंबर अलग अलग होता है और मास नंबर जो है सेम होता है। ठीक है, isobars are the atoms of different elements. Isobars वो एटम्स होते हैं डिफरेंट एलिमेंट्स में, ठीक है, जिनका एटॉमिक नंबर जो होता है वो अलग होता है और मास नंबर सेम होता है। जैसे एग्जांपल ये है ना, इसको आप ऐसे लिखना, आर्गन देखो एटॉमिक नंबर इसका भी एटीन है, इसका भी इसका ट्वेंटी है। ठीक है, लेकिन इनका मास नंबर सेम है। याद रख लो, एटॉमिक नंबर जिनका अलग हो मास नंबर सेम हो ना, उसको आइसोबार कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया आपको अच्छे से।
ऐसे ना लिख के डियर स्टूडेंट्स, ऐसे लिख लेना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा question, write the correct representation of an element X. ये कह रहा है एक्स है ना, उसको आपको बिल्कुल करेक्ट तरीके से रिप्रेजेंट करना है, जिसमें पंद्रह इलेक्ट्रॉन है, पंद्रह प्रोटॉन है और सिक्सटीन न्यूट्रॉन है। और इसने बोला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और इसकी वैलेंसी भी बतानी है। देखिए atomic number, number of proton और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दे रखा है फिफ्टीन होता है, और जो मास नंबर है ना वो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन को टोटल करोगे तब आता है, तो थर्टी वन आ जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन में दे रखा है। अब आप आगे देखो, इसने बोला कि इसको रिप्रेजेंट कैसे करना है, तो आप लिखेंगे thus the atom is represented as, आप ये लिख देंगे पूरा, ठीक है। यहाँ आप इसकी जगह इसके बाद ये लिखना है आपको ये। और इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन क्या हो गया, दो आठ दस और पाँच पंद्रह हो गया। वैलेंसी कितनी आ गई, तीन आ गई। वैलेंसी तीन कैसे आ गई, मैंने क्या कहता है जब लास्ट वाला चार से बड़ा है तो आप आठ में से घटा दो, ठीक है। हालांकि इसकी वैलेंसी पाँच भी हो सकती है, ठीक है। आप बुक में देखेंगे ना पंद्रह नंबर पे, उसकी वैलेंसी आपको तीन और पाँच दोनों दिखाई दे देगी, ठीक है। समझ में आ गया आपको कैसे नोट करना है, ठीक है। चलो तो उसके बाद नेक्स्ट पर बढ़ जाते हैं। ये इस तरीके से आपको नोट करना है डियर स्टूडेंट्स, और आप पाँच इसका अगर लिखना चाहे लिख लें, नहीं लिखेंगे तब भी कोई बात नहीं है, ठीक है। लिख लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बुक में देख लेना एक बार फिर भी, ठीक है। अब फोर्थ देखिए, फोर्थ है कि what are isotopes, name any two isotopes. आपको दो आइसोटॉप्स बताने हैं और आइसोटॉप्स होते क्या वो, तो those element which have the same atomic number, जो एलिमेंट जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है लेकिन मास नंबर अलग अलग होता है उसे हम आइसोटॉप्स कहते हैं, ठीक है। और तीन आइसोटॉप्स यहाँ बता रहा हूँ मैं, ठीक है, दो बोले थे तीन बता रहा हूँ। जैसे प्रोटियम हो गया, ड्यूट्रियम हो गया, ठीक है, और तीसरा जो हो गया ट्रिटियम हो गया, ठीक है। और इस तरीके से the isotopes are different because of the different number of neutrons present in them. Isotopes अलग अलग इसलिए होते हैं क्योंकि उनके अंदर ना न्यूट्रॉन्स अलग अलग पाए जाते हैं। और ये कह रहा है कि why do isotopes show similar chemical properties, ये सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्यों बताते हैं, तो आप लिखेंगे number of proton are the same, इनमें प्रोटॉन सेम होते हैं मेन बात, इसलिए ये जो है ना केमिकल प्रॉपर्टी सेम दिखाते हैं, ठीक है। और जो प्रोटॉन होते हैं वही डिटरमिन करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ को, ठीक है, इसलिए वो सेम केमिकल प्रॉपर्टीज दिखाते हैं। क्लियर हो गया, ठीक है। देखिए काफ़ी मेहनत लगती है, एफर्ट लगते हैं, और अगर आप चाहें तो लाइक कर सकते हैं वीडियो को, और न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। पांचवा देखिए, पांचवा ये कि आप ये देख सकते हैं क्वेश्चन, ये कह रहा है आ, क्या इनकी वैलेंसी अलग अलग है, आपको आंसर बताना, जस्टिफाई करना है। और इसमें बोला है कि फिर इनके अंदर का जो न्यूक्लियस ना वो लिखिए। एक बार आप ये worksheet भी देख सकते हैं, ठीक है। देख लो किस तरीके से लिखा हुआ है, जैसे क्लोरीन लिखा है ना, आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको, ठीक है, और ऐसे भी लिख सकते हो। अब आंसर देखो इसका, आप बोलेंगे ये और ये आइसोटोप्स हैं, क्योंकि क्यों है, क्योंकि आप देखेंगे इनके एटॉमिक नंबर सेम है, ठीक है। यहाँ पर आप सेवनटीन लिख लेंगे, ठीक है। Chlorine, isotopes have the same number of electrons, ठीक है, इनमें जो आइसोटोप्स होते हैं ना उनके इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, ठीक है। Hence their valency do not differ, इसलिए उनकी वैलेंसी अलग अलग नहीं होगी। रीजन लिख दिया ना, जस्टिफाई कर दिया ना, they have the same valency, उनकी सेम वैलेंसी होगी। अब पूछा गया कि न्यूक्लियस कितने होंगे इसमें, तो देखो पैंतीस में सत्रह के अट्ठारह बचे, सैंतीस में सत्रह के बीस बचे, तो इस तरीके से निकालते हैं न्यूक्लियस, ठीक है। उसके बाद छठा है कि the atomic number of aluminium and chlorine are thirteen and seventeen. ये कह रहा है कि जो एल्यूमिनियम है उसका तेरह है और क्लोरीन का सत्रह है। तो ये कह रहा है आप बताएं, बता सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन कितने होंगे अगर उसके ऊपर तीन प्लस और क्लोरीन पर माइनस लग जाए। तो देखो अगर ये प्लस लगा है तो उसने तीन जो है ना किसी को दे दिए हैं, तो अभी इसके बाद तेरह थे तो तीन किसी को दे दिए तो दस हो गए। आपको क्या सर इसने प्लस लिखा है तो हम घटा रहे हैं। देखो जब आप किसी को पैसे देते हो, ठीक है, तो आपके तो लेने हैं ना पैसे, आपने दूसरे को कर्जा दिया हुआ है, तो अब आपने दूसरे को कर्जा दिया हुआ है तो आप प्लस में तो हो, इसलिए प्लस लेते हैं क्योंकि आपने दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे माइनस लिखा तो एक माइनस लिखा है, देखो अगर उसके आगे दो तीन कुछ भी नहीं लिखा होता ना तो मतलब उसने एक ही है वो, तो सत्रह तो एक जोड़ देंगे इसमें, माइनस लिखा तो प्लस करना, प्लस लिखा तो माइनस करना, इस तरीके से समझ लो, ठीक है। क्योंकि जब माइनस लिखा तो उसने गेन किया है, क्या किया है, गेन, और गेन किया तो हम एक जोड़ रहे हैं, और जब प्लस तीन लिखा तो उसने सेक्रीफाइस किया है, तो इसलिए हम घटा रहे हैं, ठीक है। ये आंसर आ गया। अब सेवन देखो, एक बार ये ऑफिशियल वाले भी देख सकते हैं, ठीक है। लास्ट है अभी हम करवाने जा रहे हैं, ठीक है। ये कह रहे हैं कि बोर्स का मॉडल जो है ना एटम का, उसे एक्सप्लेन कीजिए और वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या है वो बताइए। According to Bohr atomic model, Bohr ने एटॉमिक मॉडल में क्या बताया कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो अपने अपने शेल में क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, है ना, यही तो बताया उन्होंने।
A small positively charged nucleus is surrounded by revolving negatively charged electron in fixed orbit. लिखा है कि पॉजिटिवली चार्ज अंदर है और उसके जो इलेक्ट्रॉन है वो अपने जो फिक्स होते हैं और उस ऑर्बिट पर वो रिवॉल्व करते हैं, मतलब उसी पर पाए जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। He concluded that electron will have more energy if it is located away from the nucleus, whereas electron will have less energy if it is located near the nucleus. अगर वो न्यूक्लियस से दूर है तो उसमें ज़्यादा एनर्जी है, न्यूक्लियस के पास है तो उसमें कम एनर्जी है। उसके बाद ये कह रहे हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं। The electron present in the outermost shell of an atom, जो बाहर वाले कक्ष में जितने भी इलेक्ट्रॉन होते हैं उसे वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। जैसे के है, एल है, एम है, एन है, तो दो आठ तीन है, तो हम इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना बोलेंगे, तीन बोलेंगे। और अगर यहाँ पे पाँच होगा तो इसको बोलेंगे कि पाँच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, मतलब लास्ट वाले को। अगर दो ही है तो इसे दो को बोलेंगे, अगर इसके अगर तीन आ गया तो तीन को बोलेंगे। अगर ये चार है, क्या यहाँ पर चार लिख सकते हैं, यहाँ पर आठ भरा होना चाहिए, यहाँ आठ होगा तभी आगे वाला भर सकते हैं। ये याद रखना कि जो के एल एम एन होते हैं ना, इसमें दो ही भर सकते हैं, इसमें आठ ही भर सकते हैं, ठीक है। इसमें आठ लेते हैं लेकिन भरने को अठारह भर सकते हैं, ठीक है। तो दो आठ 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 ही लेना है आपको, ठीक है। तो ये पूरा हो गया असेसमेंट। मुझे पूरी उम्मीद है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करो, ठीक है, अगर अभी तक आपने नहीं किया तो। Thank you for watching and listening carefully. Take care dear students.